हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy xpress का YouTube channel. So next Big Bash League का मुकाबला होने वाला है Adelaide Strikers और Brisbane Heat के बीच में। सो, ये है fortieth match Big Bash League का, जो कि खेला जाएगा फोर्टीन्थ ऑफ जैन को ten thirty P M Indian time के हिसाब से। सो, इस मैच को हम कवर अप करने वाले हैं और देखने वाले हैं क्या होने वाला है इस मैच में। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं, कुछ अपडेट्स हुए हैं दोनों टीमों के स्क्वाड में, कुछ अपडेट्स हैं तो कुछ नए प्लेयर जरूर खेलेंगे और उनकी जो अपडेट्स होंगी यानी कि लाइनअप में होंगे नहीं होंगे, टीम क्या लास्ट में फाइनल करनी है, क्योंकि यूट्यूब पे तो आप वापस से आएंगे नहीं, तो ये टेलीग्राम चैनल आपको काफी मदद देगा। अगर आप लोग टेलीग्राम पे नहीं है तो टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और Telegram channel Fantasy Express official को अभी ज्वाइन कर लीजिए। सबसे आसान तरीका ज्वाइन करने का है डिस्क्रिप्शन में लिंक और कॉमेंट सेक्शन में सबसे ऊपर मेरा कमेंट है जिसमें इस चैनल का लिंक दिया है। कमेंट सेक्शन में जाइए, सबसे ऊपर मेरा ही कमेंट मिलेगा, लिंक मिलेगा ये वाला, क्लिक कीजिए, ज्वाइन कीजिए फटाफट, ठीक है। बात करते हैं इस मैच की तो एडिलेड ओवल एडिलेड में ये मुकाबला खेला जाएगा। वेदर कंडीशंस बढ़िया है, मैच पूरा होगा। अगर बात करें पिच की तो पिच कैसा बिहेव करेगी, पिच रिपोर्ट में पढ़ सकते हैं, बट मैं आपको एक एवरेज अंदाजा जो दे देता हूं। सड़सठ मैचेस हो चुके हैं इस वेन्यू पे डोमेस्टिक में, चालीस बैटिंग फर्स्ट और सत्ताईस बैटिंग सेकंड ने जीते, यानी बैटिंग फर्स्ट करना यहां पे थोड़ा सा बेटर देखा गया है और एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर एक सौ सरसठ देखा गया है, तो एवरेज इनिंग का स्कोर भी अच्छा है, यानी स्लाइटली बैटिंग को मदद है, बल्कि बैटिंग को ठीक ठाक मदद है। और चालीस टाइम्स जो है टीमों ने यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करके जीता हुआ है, जो कि काफी इंटरेस्टिंग स्टैट है। हाईएस्ट स्कोर सिडनी थंडर्स का दो सौ बत्तीस का है और स्ट्राइकर्स का सत्तासी लोएस्ट स्कोर रजिस्टर्ड है। स्कोरिंग पैटर्न में देख सकते हैं एक सौ पचास के नीचे सोलह बार बना है, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर अठारह टाइम्स बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी की रेंज चौबीस टाइम्स है और एक सौ नब्बे के अबव नाइन टाइम्स है। तो सबसे ज्यादा बार कौन सा स्कोर बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी। तो यही मेरे हिसाब से आपको जो स्कोर है इस मैच में भी देखने को मिलेगा। मैं एक्सपेक्टेशन कर रहा हूं मिनिमम एक सौ सत्तर इस वेन्यू पे बनना चाहिए। बैटिंग के लिए अच्छी सपोर्टिव वेन्यू है और अच्छी बैटिंग की गुंजाइश रहेगी, ठीक है। प्रीवियस स्कोर भी देखें ना तो ऐसा नहीं है, दस जनवरी दो हज़ार तेईस में अभी रिसेंटली जो मैच हुआ था स्ट्राइकर्स ने दो सौ दो बनाया था, रेनागेट्स ने एक सौ बयासी बनाया था, तो बैटिंग तो अच्छी होती है। जनवरी फाइव में भी एक मैच हुआ, दो सौ प्लस गया। यहां पे आप देख ले दिसंबर दो हज़ार बाईस में भी स्कोरिंग अच्छी एक सौ अस्सी के आसपास हुई। एक बस मैच दिसंबर बीस में जो हुआ था वो थोड़ा सा लो स्कोरिंग हुआ था। बाकी आप सारे मैचेस चेकआउट कर लो, एक सौ सत्तर से ऊपर है और दो लास्ट के जो दो मैचेस हैं वहां तो दो सौ उनतीस चेज भी हुआ है। तो ये वेन्यू बैटिंग के लिए फर्स्ट क्लास है और जो अच्छे बैटर्स हैं वो आपकी टीम में होने चाहिए। और इसके अलावा स्पिन पेस का रिकॉर्ड अगर हम देखें तो मोस्टली वही पेसर्स ही डोमिनेट कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपको समरी में दूं तो आखिरी चार मैचेस में तेईस विकेट पेसर्स और बारह विकेट स्पिनर्स को मिले हैं, तो कहीं ना कहीं ये वेन्यू जो है वो बैटर्स को बहुत मदद दे रहा है। तो इसलिए हम टॉस कंडीशंस पे थोड़ा सा ज्यादा ध्यान देंगे और टॉस के टाइम पे हम टीम में चेंजेस करेंगे जैसी टॉस रिपोर्ट आएगी, क्योंकि अगर दो सौ की विकेट हुई तो आपको कोशिश करनी है कि मैक्सिमम बैटर्स के साथ जाइए, अच्छे बैटर्स के साथ जाइए। अभी फिलहाल के लिए मेरी टीम में थोड़े से बॉलर ज्यादा रहेंगे, बट जैसी पिच कंडीशन निकल के आएगी मैं चेंजेस करूंगा। तो उसके लिए टेलीग्राम चैनल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कॉमेंट सेक्शन में लिंक है, जाके ज्वाइन कीजिए। सत्रह मैचेस खेले इन दोनों टीमों ने आपस में, नौ जीती स्ट्राइकर्स और हीट जीती आठ मुकाबले, तो लगभग टक्कर के मैचेस इन दोनों टीमों के बीच में होते हैं। आखिरी पांच मैच में हीट ने तीन जीते हैं, स्ट्राइकर्स ने दो जीते हुए, ठीक है। बट ध्यान रखिएगा एडिलेड ओवल में मैच है तो स्ट्राइकर्स का घर है ये, ठीक है। हीट्स को देखिए, इस वेन्यू पे आठ मैच खेले, पांच जीते तीन हारे, और इस वेन्यू पे स्ट्राइकर्स का रिकॉर्ड देखिए, चौंसठ मैचेस हैं, सैंतीस जीते छब्बीस हारे, तो इनका विनिंग रिकॉर्ड स्ट्राइकर्स का इस वेन्यू पे अच्छा है। अच्छे, दोनों टीमों ने एडिलेड में कितने मैच खेले तो आठ खेले, पांच हीट जीती, तीन स्ट्राइकर जीती, यानी स्ट्राइकर्स के घर में आके हीट ने ज्यादा मैचेस जीते हैं स्ट्राइकर्स के सामने, ये एक बहुत अच्छा स्टैट है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आखिरी पांच हेड टू हेड यानी आखिरी चार हेड टू हेड मुकाबले जो इन दोनों टीमों के बीच में हुए, कौन कौन से प्लेयर हैं जो हमेशा परफॉर्म करते हैं उन पर थोड़ी सी नजर डालते हैं। लास्ट मैच इन दोनों टीमों के बीच में तेईस दिसंबर दो हज़ार बाईस को हुआ था, यानी लगभग एक महीने पुरानी बात है, उससे भी कम, ठीक है, बीस दिन पुरानी बात मान सकते हैं, ठीक है। उसमें हीट्स ने एक सौ छियासठ बनाया था, स्ट्राइकर्स ने एक सौ साठ बनाया था। किन प्लेयर्स ने परफॉर्म किया? सैम बिलिंग्स उन्यासी हीट्स की तरफ से, मैक्स ब्रायंट छियालीस, स्टिकेट को चार विकेटें, नेसर को दो विकेटें। स्ट्राइकर्स की तरफ से थॉमस कैली तैंतालीस, ग्रांडहोम सैंतीस, आगर तीन विकेट, सिडल दो विकेट। इसके पहले बारह जनवरी दो हज़ार बाईस में एक मैच हुआ था, लगभग एक साल पहले इन दोनों टीमों के बीच में। डकेट ने चौबीस बनाए थे, प्रेस्टवेज ने दो विकेट लिए थे, वेदरल्ड पैंतीस रन, मैथ्यू शॉर्ट सत्ताईस रन, राशिद खान की छह विकेटें और मैथ्यू शॉर्ट की दो विकेटें। इसके पहले तेईस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में भी एक मैच था, डकेट अठहत्तर, हैम हेजेट उनचास, स्टिकेट तीन विकेट, कुनमैन तीन विकेट, वेल्स पचपन, कैली सत्ताईस, राशिद तीन विकेट, पीटर सिडल दो विकेट। यहां पे आपको दिखेगा Peter Siddle most of the match में अच्छा करते हैं अपोजिशन टीम के खिलाफ, बाकी कुछ प्लेयर्स और भी हैं वो भी अच्छा करके जाते हैं। एक और मैच इनके बीच में हुआ उनतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस में, यानी लगभग दो साल पुराना मैच है, बट फिर भी लास्ट फोर मैचेस में से एक है। Pearson forty seven not out, Joe Denly forty one, Marnus three wicket, Swepson दो विकेटें, वेदराल्ड बत्तीस रन, फिलिप्स सॉल्ट छब्बीस और वेस आगर का एक विकेट। तो ये स्टेट है जो लास्ट मैच इन दोनों टीमों के बीच में खेले गए। स्कोरिंग भी देख लीजिए और किन किन प्लेयर्स ने परफॉर्म किया, एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बड़े आराम से इन चीजों को देख लीजिए, यही आपकी मदद करेंगी टीम बनाने में आगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं विनिंग prediction किस टीम का अच्छा है। स्ट्राइकर्स में कुछ प्लेयर्स वापस आ चुके हैं, जिसके चलते मुझे लगता है स्ट्राइकर्स इस मैच को जीत सकती है, अपने घर में भी खेल रही है। हालांकि हीट ने इनको इनके घर में ही हराया हुआ है, आठ मैच में से तीन मैच जो है वो हीट हारी, सॉरी हाँ तीन मैच हीट हारी है और पांच जीती हुई है, यानी स्ट्राइकर्स के घर में घुस के इन्होंने जीत के ज्यादा मैचेस जीते हुए, ठीक है, बस ये समझ लीजिए। अभी स्क्वाड में आपको बताने वाला हूं, प्लेइंग इलेवन बताने वाला हूं, तो उस पर ध्यान दीजिएगा। स्ट्राइकर्स की प्लेइंग इलेवन चेंज होगी, कौन कौन से बड़े प्लेयर वापस आ चुके हैं? ट्रेविस हेड और एलेक्स कैरी, इनकी वापसी टीम में हो चुकी है। अब विकेट कीपरिंग ये करेंगे, हैरी नीलसन स्क्वाड में नहीं रखे गए क्योंकि कैरी खेलेंगे, ओपन करेंगे, विकेट कीपरिंग करेंगे। ट्रेविस हेड चार पांच पे कहीं खेलेंगे, ठीक है। एडम होस पांच या छह पे खेल सकते हैं। तो ओपनिंग पेयर होगा मैथ्यू शॉर्ट एलेक्स कैरी का, नंबर तीन पे क्रिस लिन आएंगे, चार पे ट्रेविस हेड है, फिर थॉमस कैली, एडम होस है, बेन मनेती है, Cameron Boyce, Wes Agar, Henry Thornton और पीटर सिडिल। ये होनी चाहिए प्लेइंग इलेवन। हालांकि इनके पास कॉलिन डी ग्रांड होम भी वापस आ चुके हैं स्क्वाड में, तो अगर टीम को लगा तो एडम होस की जगह पे या कैमरॉन बॉयस की जगह पे उनको टीम यहां पे खिला सकती है, ठीक है। तो ये है इनकी टीम जिसमें दो लेफ्ट हैंडर्स हैं, Travis Head, Alex Carey beginning में, ठीक है। इसके बाद इनके डेथ ओवर्स भी बता देता हूं। डेथ ओवर मेनली कौन करता है? पीटर सिडल करता है, मेनली तो यही करता है, बाकी टीम का मूड है, कभी कोई कभी कोई आता रहता है। इनके साथ थॉर्टन को डेथ में गेंदबाजी करनी चाहिए या वेस आगर को, ठीक है। वैसे तो पीटर सिडल मेन डेथ गेंदबाज हैं, तो फर्स्ट बॉलिंग में आपके लिए इवन ग्रैंड लीग में अच्छे ऑप्शन होंगे। लास्ट टाइम भी अपोजिशन टीम के खिलाफ अच्छा खेले थे, वेस आगर ने भी तीन विकेट निकाले थे, ध्यान रखिएगा लास्ट टाइम जब अपोजिशन को फेस कर रहा था। एक बार थोड़ा सा हम स्टैट को देख लेते हैं, रीड कर लेते हैं। एलेक्स कैरी का रिसेंट टी ट्वेंटी फॉर्म देखेंगे तो आखिरी पांच में से सिर्फ एक मैच में परफॉर्मेंस है। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी तीन मैचेस में एक शतक है, इस ग्राउंड पे ही वो शतक था, तो ये ग्राउंड पे अच्छा खेलते हैं एलेक्स कैरी, कप्तानी वाइस कप्तानी के अच्छे ऑप्शन होंगे। फिर आते हैं मैथ्यू शॉर्ट, ये भी रिसेंटली अच्छे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन हो जाते हैं क्योंकि दो से तीन ओवर चार ओवर तक बॉलिंग करते हैं, विकेट विकेट ले लेते हैं और बैटिंग फॉर्म भी काफी जबरदस्त है इनकी। अपोजिशन टीम के खिलाफ रन थोड़े से कम है बट विकेटें बहुत लिए हैं और इस वेन्यू पर रन भी बनाए हैं, विकेटें भी लिए हैं। देखिए एक शतक जो लगाया था इस वेन्यू पे मैथ्यू शॉर्ट ने बनाया था, तो मैथ्यू शॉर्ट आपके लिए हर कंडीशन में अच्छे ऑप्शन है पिक करने के लिए, कप्तानी वाइस कप्तानी भी दे सकते हैं। क्रिस लिन को देखिए, रिसेंटली टी ट्वेंटी फॉर्म बहुत शानदार चल रही है, लास्ट टाइम अपोजिशन के सामने बारह रन है और इस वेन्यू पे आखिरी दो मैचेस से सिक्सटी प्लस की स्कोरिंग है, ये वेन्यू को भी काफी सूट करता है। ट्रेविस हेड का देखो, रिसेंटली कोई बड़े फॉर्म्स नहीं, बड़े रिकॉर्ड्स नहीं है टी ट्वेंटी में, अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी अच्छा नहीं है, वेन्यू पे रिकॉर्ड थोड़ा सा एवरेज है बट बैटिंग फ्रेंडली वेन्यू है, अगर शुरुआत में एक दो विकेट जल्दी गिर जाते हैं तो ट्रेविस हेड डेफिनेटली अच्छा कर सकते हैं। फिर आते हैं थॉमस कैली, रिसेंटली फॉर्म बहुत खराब है, हेड टू हेड ठीक है इनका और इस वेन्यू पर रिकॉर्ड थोड़ा सा खराब है, सिर्फ हेड टू हेड इनका थोड़ा सा ठीक दिख रहा है, बाकी कैली के फेवर में कोई भी चीज नहीं है। एडम होस, ये पांच छह कहीं भी खेल सकते हैं क्योंकि टॉप ऑर्डर के प्लेयर लगभग फिक्स हैं, या तो पांच या छह पे आएंगे बैटिंग करने। रिसेंटली फॉर्म इनकी काफी अच्छी देखी गई है, मोस्ट ऑफ the match में इस साल परफॉर्मेंस दी है, अपोजिशन टीम के खिलाफ एक आठ रन का इनका मैच हुआ था और ये वेन्यू पे बहुत अच्छा खेल, thirty three, thirty eight, fifty six ये इनके आखिरी तीन मैचेस हैं इस वेन्यू पे जो कि काफी जबरदस्त है। Ben Manenti right arm off break, recently form काफी अच्छी है, अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड थोड़ा सा खराब है, वेन्यू पे दो मैच खेले, एक में विकेट है एक में नहीं है। कैमरॉन बॉयस, ये बैटिंग बैकअप भी आपको दे सकते हैं, रिसेंटली फॉर्म पिछले दो मैचेस से बहुत अच्छी नहीं है, हेड टू हेड में एक बार अपोजिशन के चार विकेट लिए हैं, वेन्यू पे रिकॉर्ड थोड़ा सा एवरेज है। अब आ जाओ वेस आगर की तरफ, लास्ट मैच में विकेट नहीं है but most of the match में ये विकेट लेता है, फर्स्ट बॉलिंग केस में तो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखो हेड टू हेड इसका काफी अच्छा है और वेन्यू पे रिकॉर्ड भी काफी अच्छा है, वेस आगर आपको लेने चाहिए। हेनरी थॉर्टन आखिरी दो मैचेस थोड़े से एवरेज गए हैं बट ये प्लेयर है बहुत अच्छा, अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड थोड़ा सा एवरेज है, वेन्यू पे रिकॉर्ड काफी अच्छा है, हेनरी थॉर्टन आपके पास होने चाहिए। पीटर सिडल रिसेंटली फॉर्म बहुत अच्छी नहीं है, इस साल बहुत ज्यादा विकेटें नहीं ली हुई हैं, हेड टू हेड इनका ठीक ठाक है, वेन्यू पे रिकॉर्ड थोड़ा सा खराब है पीटर सिडल का, तो सिडल से मुझे उम्मीद तो है फर्स्ट बॉलिंग में शायद विकेट विकेट ले जाए, सेकंड बॉलिंग में आप छोड़ भी सकते हैं। पीटर सिडल का ये वाला BBL उतना अच्छा नहीं रहा है। अब बात करते हैं कुछ एक्स्ट्रा प्लेयर्स की, Harry Conway, Henry Hunt, Colin de Grandhomme, जिसमें मुझे लग रहा है ग्रैंडहोम को टीम मौका दे सकती है, एक अच्छा ऑलराउंडर ऑप्शन टीम को मिल जाता है। लास्ट टाइम भी अपोजिशन टीम के खिलाफ सैंतीस रन बनाए थे इसने, हालांकि कोई विकेट नहीं मिली थी, और ये वेन्यू पे इसका बॉलिंग रिकॉर्ड काफी अच्छा है, प्लस बैटिंग भी करता है। ग्रैंडहोम के चांसेस हैं इस मैच में खेलने के, तो एक्स्ट्रा से टीम इसको प्लेइंग इलेवन में डाल सकती है किसी एक प्लेयर को हटा के, कैमरन बॉयस को शायद हटा देगी, ठीक है। अब देखो ये स्ट्राइकर्स के प्लेयर हैं जिनका record opposition team Brisbane Heat के सामने अच्छा या बुरा है। जैसे एलेक्स कैरी ने पांच मैच खेले अपोजिशन टीम के खिलाफ, दो सौ दस रन है, बयालीस की बैटिंग एवरेज है इसकी, बहुत अच्छी batting average plus wicket keeping करेगा, अच्छा ऑप्शन है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का। मैथ्यू शॉर्ट ने सात मैच खेले, एक सौ बयालीस रन है, सिर्फ बीस की एवरेज है, बट यही है कि मैथ्यू शॉर्ट बॉलिंग वगैरह भी करते हैं, उससे आपको पॉइंट देंगे। हेनरी हंट ने एक ही मैच खेला, पच्चीस रन है, लिन के एक मैच में बारह रन है, कैली के तीन मैच में चौरानवे रन है। कैली का भी हेड टू हेड काफी अच्छा है, ध्यान देने वाली बात है, बहुत से प्लेयर्स का नहीं होता, बट कैली का बैटिंग एवरेज काफी अच्छा है अपोजिशन टीम के खिलाफ। अब हैरी नेल्सन, ये है नहीं स्क्वाड में तो इनका देखने का मतलब नहीं है स्टैट। बैन मनी तीन मैच खेले हीट के सामने, दो बार विकेट निकाली। ये देखो वेस आगर का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है ब्रिस्बेन हीट के सामने, ये प्लेयर एडिलेड स्ट्राइकर्स का है, छह मैच खेले हैं ब्रिस्बेन हीट के सामने, तेरह विकेट निकाली हैं, दो विकेट प्रति मैच का परफॉर्मेंस जाता है। पीटर सिडल, इनका थोड़ा सा रिकॉर्ड खराब है, बारह मैच में सिर्फ चौदह विकेट निकाली है, लगभग आगर की बराबर ही विकेट हो गई और मैच डबल खेल लिए सिडल ने। तो सिडल से better option any day Wes Agar होंगे जब भी ब्रिस्बेन हीट को फेस करेगी एडिलेड स्ट्राइकर्स। कैमरन बॉयस के तेरह मैच में बाईस विकेट है, इनका रिकॉर्ड भी काफी अच्छा है अपोजिशन टीम के खिलाफ, ठीक है, ये देख लो। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं ब्रिस्बेन हीट की, तो काफी अच्छी प्लेइंग इलेवन की हो चुकी है। उस्मान ख्वाजा जैसे प्लेयर हैं जो ओपन करेंगे जॉस ब्राउन के साथ, फिर मार्नस इनके पास, उसके बाद मैट रेंशो हैं, Jimmy Peirson, Max Bryant, Sam Hain, काफी इन डेप्थ बैटिंग है इनकी। फिर इनके आते हैं चार मेन बॉलर, प्लस पांचवें बॉलर में आएंगे रेंशो और मार्नस जो बॉलिंग करेंगे, ठीक है। मेरे हिसाब से मार्नस ज्यादा बॉलिंग करेंगे, रेंशो कम करेंगे और बाकी ये चार को पूरी बॉलिंग करनी चाहिए। अगर हम डेथ ओवर्स की बात करें तो main death bowler Xavier Bartlett होते हैं, इनके साथ आपको माइकल नेसर दिखने चाहिए। ये दो ही मेरे हिसाब से मेन डेथ बॉलर्स हैं जो आपको दिखेंगे। स्पेंसर से शायद एक आध ओवर टीम उन्नीसवें ओवर में करा सकती है, लेफ्ट आर्म पेसर नहीं है, ठीक है। इसके बाद हम आगे मूव करते हैं और बात करते हैं स्टैट की। एक एक प्लेयर का स्टैट देखेंगे ब्रिस्बेन हीट के। उस्मान ख्वाजा रिसेंटली फॉर्म काफी अच्छी है, आखिरी मैच जो आए अट्ठाईस रन बना के गए। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड ठीक है, वेन्यू पे रिकॉर्ड थोड़ा सा खराब है, बट बैटिंग वेन्यू है, इनको आप जरूर टीम में पिक करना। जॉस ब्राउन, ये आपके लिए ग्रैंड लीग में बहुत अच्छे ऑप्शन होंगे क्योंकि विकेट बैटिंग को बड़ा मदद करेगा और जॉस ब्राउन ने बीच में एक दो मैच बहुत शानदार खेले थे, ठीक है। परसेंटेज सिलेक्शन कम होगा इनका, बट ट्राई कर सकते हैं, इस वेन्यू पर रिकॉर्ड नहीं है। फिर आते हैं मैट रेंशो, रिसेंटली फॉर्म बहुत अच्छी नहीं है रेंशो की, हेड टू हेड काफी अच्छा है और वेन्यू पे एक बार पचास बनाया है। मार्नस आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के अच्छे ऑप्शन आज हो सकते हैं क्योंकि बैटिंग बैकअप भी देंगे, बॉलिंग भी अच्छी करते हैं, मतलब बैकअप बॉलिंग से देंगे, बेटर तो ये है ही। रिसेंटली फॉर्म ठीक ठाक नहीं है, हालांकि हेड टू हेड बहुत अच्छा है, प्लस इस वेन्यू पर रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, तो ओवरऑल एक अच्छे पिक होंगे कप्तानी वाइस कप्तानी के। जिमी पियर्सन को देखो, रिसेंटली फॉर्म बहुत अच्छी नहीं दिख रही, हेड टू हेड थोड़ा सा खराब है, वेन्यू पर रिकॉर्ड खराब है, बट अगर शुरुआत में एक दो विकेट जल्दी गिर गए तो पियर्सन कैपेबल है रन बनाने की। एक बार दो साल पहले भी एक सिक्सटी सेवन सेवेंटी का स्कोर किया था इन्होंने, not out गए थे। अब बात करते हैं मैक्स ब्रायंट, सैम हेन, ये आपको बैटिंग में डेप्थ देंगे इस टीम को। रिसेंटली फॉर्म इनके देखे तो ठीक ठाक हैं। सैम हेन एक बहुत बढ़िया प्लेयर हैं, ग्रैंड लीग्स में ट्राई कर सकते हैं अगर टीम इनको थोड़ा सा ऊपर दिखाए तो। हेड टू हेड ब्रायंट का काफी अच्छा है, वेन्यू पर रिकॉर्ड भी ब्रायंट का ठीक है। माइकल नेसर का देखो, मेन डेथ बॉलर है टीम के, बार्लेट के साथ डेथ में गेंदबाजी इन लोग इन, इनको करनी चाहिए, ये दो बॉलर्स का पेयर चलेगा डेथ ओवर्स में। बैटिंग भी ठीक ठाक करते हैं नेसर, बट पिछले दो मैचेस थोड़े से एवरेज गए हैं। बार्लेट भी बैटिंग बैकअप कभी भी आपको दे सकते हैं, प्लस विकेट विकेट निकाल के दे सकते हैं। थोड़ा सा फॉर्म बार्लेट का बॉलिंग में खराब चल रहा है, बट बैटिंग बैकअप भी बहुत अच्छा देते हैं। और यहाँ पे माइकल नेसर का फॉर्म थोड़ा सा बैटिंग में खराब चल रहा है, बॉलर ये बहुत अच्छे हैं, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, लेकर चलिएगा। हेड टू हेड जो है वो नेसर का अच्छा है और वेन्यू पर रिकॉर्ड भी नेसर का अच्छा है, ठीक है। फिर कुनमैन और स्पेंसर जॉनसन आते हैं, कोई बहुत अच्छे बॉलर्स नहीं है, कुनमैन ने फिर भी इस साल अच्छा खेला हुआ है, हेड टू हेड कुनमैन का अच्छा है, स्पेंसर के पास एक्सपीरियंस नहीं है। इस वेन्यू पे लास्ट टाइम कुनमैन ने तीन विकेट लिए थे, ये चीज भी ध्यान दीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है ग्रैंड लीग के लिए। आगे बढ़ते हैं, कुछ और प्लेयर भी हैं टीम के पास, जेम्स बाजली, स्वेप्सन, स्टिकेट, तो वापसी हो सकती है। स्टिकेट ने लास्ट टाइम चार विकेट लिए थे, ध्यान रखिएगा। तो मेरे हिसाब से टीम खिला सकती है, हो सकता है एक्सपेरिमेंटल मोड में हो, ना भी खिलाए। हेड टू हेड बहुत शानदार है, खेलेगा तो मेन डेथ बॉलर फिर यही है और ये विकेट लेके जाएगा। वेन्यू पे रिकॉर्ड भी ठीक है, हेड टू हेड भी ठीक है, और इवन जेम्स बाजली का वेन्यू पे रिकॉर्ड और हेड टू हेड अच्छा है। तो अगर ये दो प्लेयर भी टीम में आते हैं तो एक बहुत अच्छी मजबूत टीम ब्रिस्बेन हीट दिखने वाली है। आगे बढ़ते हैं, मानस लेबुशेन दो मैचेस खेले अपोजिशन टीम के सामने, चौंतीस रन और पांच विकेट है, यानी बॉलिंग में तो बिल्कुल इसने फोड़ के रखा हुआ है, रन्स भी ठीक ठाक बना दिए। उस्मान ख्वाजा आठ मैच में दो सौ छप्पन रन, छत्तीस का बैटिंग एवरेज इसका। रेनशो चार मैच में एक सौ सत्तासी, तिरानवे की एवरेज है। पियर्सन ग्यारह मैच में दो सौ अट्ठानवे, सैंतीस की बैटिंग एवरेज है। इनके मोस्ट ऑफ the batters की जो बैटिंग है वो अच्छी होती है अपोजिशन टीम के खिलाफ, यानी ये लोग स्ट्राइकर्स को अच्छा खेलते हैं, ये हीट के वो प्लेयर्स हैं जो स्ट्राइकर्स के सामने परफॉर्मेंस देते हैं, तो ध्यान रखिए इनका। फिर आते हैं मैक्स ब्रायंट, आठ मैच खेले स्ट्राइकर्स के सामने, एक सौ अट्ठावन रन से उन्नीस का एवरेज है। नेसर ने दो मैच खेले, तेरह रन और तीन विकेटें हैं। स्टिकेट की दस मैच में सोलह विकेटें हैं, स्वेप्सन की नौ में छह विकेटें और बार्लेट की चार में चार विकेटें हैं। स्टिकेट काफी इंपॉर्टेंट होंगे, एक पॉइंट छह विकेट पर मैच की परफॉर्मेंस है अपोजिशन टीम के सामने। इसके बाद हम बात करते हैं कुछ प्लेयर बैटल्स की, कुछ की बैटल्स जो है जिसमें आपको देखने को मिलेगा मैथ्यू शॉर्ट का एक बार कुनमैन और एक बार स्टिकेट ने विकेट लिया है और नेसर ने दो बार क्रिस लिन का विकेट लिया है। सत्ताईस गेंदों में बाईस रन बनाए हैं लिन ने नेसर के सामने और दो बार अपनी विकेट दी है। एक बार कुनमैन ने क्रिस लिन का विकेट लिया है। इसके बाद आगे देखिए थॉमस कैली दो बार विकेट स्टिकेट ने इनका लिया हुआ है, काफी फंसाते हैं इनको, और एक बार स्टिकेट ने एडम होस का विकेट लिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं उस्मान ख्वाजा जो कि टॉप बैटर्स में से एक होंगे अपनी टीम के, ज्यादा बॉलिंग खेली नहीं किसी की, खेली भी है तो विकेट नहीं दिया, बॉयज के सामने काफी खेले हुए। फिर मैट रेंचो का देखिए, इन्हों इनका एक बार विकेट बॉयज ने निकाला हुआ है, आगर और सिडल अभी तक विकेट ले नहीं पाए हैं।
यहाँ पे मार्नस का देख लीजिए, दो बार आगर ने इनको फंसाया हुआ है और एक बार बॉयस ने इनकी विकेट ली थी, और यहाँ पे पीटर सिडल, जिमी पियर्सन का दो बार विकेट ले चुके हैं। तो कुछ ये स्टैट है आपके शायद थोड़े बहुत काम आ जाए जब टीम बनाए, ठीक है। ये मेरी टीम इस मैच में बनने वाली है। और सबसे पहले मेरी टीम में एलेक्स कैरी है, जो कप्तानी वाइस कप्तानी के भी बहुत अच्छे ऑप्शन होंगे, विकेट कीपिंग भी करेंगे, हेड टू हेड बहुत शानदार है। Usman Khawaja, Chris Lynn, Adam Hose को मैंने टीम में लिया है। होस का बैटिंग पोजीशन थोड़ा सा देखना पड़ेगा, जो टॉप ऑर्डर में बेटर बेटर खेले उसको ले लेना, क्योंकि अगर ये छह पे खेलेंगे तो बहुत अच्छे शायद पिक ना हो। पांच तक मैं इनको लेने की कोशिश करूंगा एडम होस को, उससे नीचे शायद मैं इनको नहीं ले पाऊंगा। तो ये पोजीशन पर थोड़ा सा देख लीजिएगा लाइनअप में कहां पे कौन खेल रहा है, तो जो थोड़ा सा ऊपर खेले अच्छा बैटर उसको ले लेना। माइकल नेसर, शॉर्ट और लैबुशेंग को मैंने टीम में पिक कर रखा है, जिसमें लैबुशेंग मेरे वाइस कप्तान, शॉर्ट कप्तान है, क्योंकि एक तो बैटिंग वेन्यू है, ऊपर से लोग बॉलिंग बैकअप भी देते हैं, तो कप्तानी वाइस कप्तानी के सबसे अच्छे पिक होंगे। फिर मैंने अपनी टीम में बार्लेट, सिडल, आगर और थॉटन को लिया है। अगर मार्क स्टेगेट खेलते हैं तो मैं उनको पिक करूंगा, क्योंकि मार्क स्टेगेट ने पिछले बार जब खेला था लास्ट टाइम अपोजिशन टीम को चार विकेट लेके गए थे और मेन डेथ बॉलर भी होते हैं टीम के, तो थोड़ा बहुत लाइनअप में चेंज जरूर होगा, जो भी होगा, जैसे कॉलिन डी ग्रैंडहोम आ गए तो फिर मैं उनको लेने की कोशिश करूंगा। तो ये चीजें होंगी, चेंजेस होंगे। चेंजेस के अकॉर्डिंग टीम में क्या चेंज करना है वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर बताऊंगा। ये जो आप देख रहे हैं ना ऊपर टेलीग्राम चैनल है मेरा at the rate fantasy express, directly search कर सकते हैं टेलीग्राम पे, या फिर लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसके थ्रू भी जा सकते हैं, ठीक है। तो ये मेरी dream eleven की टीम रहने वाली है, यही सेम टीम आप किसी और प्लेटफॉर्म पे भी यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा बस कनेक्टेड रहिए, टॉस रिपोर्ट देख लीजिएगा और फाइनल टीम का अपडेट देख लीजिएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।